नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ सर्गमपन और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकर्ष गुरुमन्स और आज हमारे साथ है देश के सबसे बड़े गुरु आपका बहुत-बहुत स्वागत है गुरुबे जाता खुश्यों दे, सबसोखी रखे आपको क्या लगता है? कि जीवन में आगे बढ़ने के लिए, सफन होने के लिए एक इंसान को क्या होना चाहिए? काबिल होना चाहिए और शायद आप गलत सोच तहें हैं क्योंकि बहुत सी बाहर ऐसा होता है कि काबिल होने के बावजूद भी व्यक्ति पूरे जीवन नहनत करता है पर उसके बावजूद भी उसे कभी सफलता मिलती ही नहीं ऐसा क्यों होता है? क्या इसका कनेक्शन आपकी कुनली से है? आज हम यही जानेंगे गुरुदेश से इसी विश्व पर चर्चा करेंगे पर हमेशा की तरह शो की शुरवात के पहले आप सभी को याद दिला दू कि फेस्बुक पर गुरुमंत्र पेज को लाइक कीजे और इसके जरी आपको हमारे शोव पर लाइफ कॉलर बनने का भी मौका मिल सकता है और अगर आप गुरुदेश से सीधा संपर्ट करना चाहते हैं तो अभी फोन इठाए न तीवी स्क्रीन पर फ्लाश हो रहे फोन नंबर पर कॉल करें और अगर आपके पास पैसे नहीं है और आप अपने भविष्य के बारे में जानना चाहते हैं तो परिशान मत होईए उसके लिए गुरुदेश के संस्थान में जाईए और निशूर के अपने भविष्य के बारे में आप जान सकते हैं अब इससे जादे तरीके आपको और कहा मिलेंगे। गुरुदेव विश्य से शुरुवात करते हैं। आज का विश्य कई लोग इससे खुद को जोड कर देश पाएंगे। क्योंकि लगता है कभी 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 कि हम लोग इतनी महनद कर रहे हैं, काबिल भी हैं। पर हमें काम्याबी हासिन नहीं हो रही है। तो ऐसा क्यों कर रहा है परमात्मा हमारे साथ। तो जानना चाहूंगी कि कुंदुमी में ऐसे कौन से यूग होते हैं जो काबिल होने के बावजूद भी व्यक्ति हो कभी सफल नहीं होने दे। पहली बात तो बते हैं, यह जो क्यों शब्द है ना, यह क्यों शब्द सिर्फ इस धरती के लिए है। कि कोई सवाल जवाब हो, कोई कार्या हो, कुछ भी हो, उसके अंदर क्यों लगाओ तो उसका जवाब है। लेकिन अगर हम किस्वत की बात करें पर्मात्भा की बात करें और उसने जो हमें देना है या नहीं देना, उसके क्योंको कोई सवाल ही नहीं उतदा। क्योंकि आप तो जवाब दें कोई नहीं आएगा कि ऐसा क्यों। जवाब सिर्फ एक ही होगा और वो होगा कि जनम कुली के अंदर ये फलाना योग मना हुआ है और इसके कारण ये काम खराब है लेकिन ये क्यों बना है इसका जवाब कोई भी दी सकता है वो तो जब आप पैदा हुए तो वो एक छाप है जैसे सरकार का असूल जो बन गया असो बन गया और जो अपलाई उसने कर दी असो कर दिया उसके पीछे क्यों कौन सुनता है तेक है ऐसे बहुत सारे कनून है जो कामन थौट से सोचके देखे जाए तो वो दूसरों को दुख भी दे जाते है समझे लेकिन उस क्यों को नहीं सुना जा सकता क्योंकि वो सरकार ने पारिट कर दिये इसी तरह से उपर आली सरकार है जो सारी सरकारों को भी चलाती है वो जो कानून लिख के देखे है उसके आगे क्यों बनता ही नहीं है अब यह योग है आपने काबिल होने के बावजूर्द भी जो लोग कामजाबनी होते शनी और ब्रहस्पती क्या करें इसका अकेले ब्रहस्पती 11 सान पर बैठे हूं तो परडिक्शन ये आती है कि जब तक पिता और भाई साथ में या पिता तुल्ले भाई साथ में तब तक इनसान रा जा और अगर इनका साथ छोड़ा तो एक मच्छर को से भी मकाबला करने की कोई ताकत नहीं बचेगी ज़िए क्याने का वल्ला बुद्धी अपने आपको वो गया लिए नहीं देती है और ये महायोग जो खराब बन जाता है वो कैसे अगर शनी देव खराब ववस्ता के अंदर धनभाब में हो और उनकी पूंद रश्टी ग्यारवे घर के अंदर बैठे हुए ब्रस्पती पे हो तो ऐसा इनसान को का जाता है मुझा देनल यानि कि ऐसा इनसान बहुत जल्दी डरने वाला भी होता है बहुत जल्दी अवेश में आने वाला भी होता है ऐसे इनसान को जिन्दगी में कितना भी लिखाया पड़ाया जाए कुछ भी जनाया जाए वो इनसान किसी काम को कभी पूरा नहीं कर पाता है ऐसा इनसान अगर अभी रोके हटा है उसकी पसंद का उसे महाल मिलते ही वो खिल खिला करके हस्ता पी है और ऐसे इनसान को समझदारी कितनी भी सिखा लो वो जब अपना वैवार करेगा तो ऐसे लगेगा इससे समझदारी इनसान ही कोई लिए जब वो रोग डालके कोई काम करवाने लगेगा वो लगेगा भी मास्टर ही है लेकिर अल्टिमेरली उसके रिजल्ट जीरो यानि कि वो कामों को जाला देर तक याद नहीं रख पाता है और यही वो लोग होते हैं जो रोज काम की त्यारी करते हैं लेकिन कोई काम नहीं कर पाते हैं यह योगी ऐसा खराब है और जबकि इनके साथ बात की जाए तो इनसे अच्छा जानी कोई नहीं करम की बात की जाए इनको सारी दुनिया की नालिज है इनके साथ मैनेजमेंट की बात की जाए तो इनसे अच्छा एडवाईज कोई नहीं देता और किसी भी तरह के टेक्निकल काम करने हो तो इनको पहले से पता होते हैं ये सारे गुन इनके अंदर होने के बाज़ दूल ये कभी काम ने कर पाते है एक तो ये योग बड़ा खराब है एक और योग का मैं जिक्र करूंगा पता नहीं इसका सवाल का पूछा दाएगा लेकिन ये जोग बड़ा खराब होने के कारण ये बताना बहुत सब्सक्राब होती है अगर जननकुली के चौते घर के अंदर मंगल हो और बुद्ध बारवे घर के अंदर हो ये इतना बुरा योग कहते हैं बुद्ध ही खराब होती है और बुद्ध खराब होने का मतल嘆इए यह कि ऐसा इनसान ग्रोज चाहे मेंनत करे चाहे अपने किसी पी तरह से सिखाने पढाने का काम करे कुछ भी करवाने का ऐसे इनसान के पास से होने ही उल्टे काम होते हैं यानि कि वो जो काम करता है उसमें कमी निकलाती है और कभी सही तरीके से नी चल पाता और ऐसा इनसान जिसके साथ भी जुड़ा हुआ होता है उसके दुखों का ये कारण ही बनता है क्योंकि इसके पास से कुदरती तोर पे होने ही गलत काम होती है तो जो हमने पहला यो कहा कि हिसान लगता समझ जा रहा है हर तरह से काबल भी होता लेकिन कामजाब नहीं होता अगर ये यो किसी की भी ज़नम कुली के अंदर हो जड़ा उसको ये उपाई करना चाहिए कि तर्दाली जिन लगता बारा साबुर बदाम लेके उनको हल्दी से पीने करके पहले वो गरीबों को बाड़ते यानि कि भोश के ये बारा साबुर बदाम और लेकिन ये किसी पॉलिफिन वगरा में डालके नहीं काजस के लिफाफे में डालके लेके जाएं तो जाना अच्छा और अपने हाथ से ही हल्दी लगाएं और उसके बार उसे लगातार सालोस साल हर हफ़ते शनी वार को यही बारा सामुर बदाम को हल्दी से पीले करके इनको दान देते रहना पढ़ेगा आप समझे लो कि ये जीने का टैक्स है कि अभी अच्छे काम तुम्हारे पास से खो पाएंगे जिनकी कुंडी में ये योग है दूसा योग जो मैंने बात करी कि मंगल चौथेगर में बुद्वार में सालता ये बहुत ही बुरा योग है और ये जिन्दीगी में कभी सुख ही नहीं रहने देता चाहे गरस्ती हो चाहे कमाई हो अपना सबाब हो दुनियादारी हो सब के अंदर बिकार के रखता है अगर इस तरह का योग जिसकी कुंडी के अंदर हो बिटा चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की दोनों बराबर के दुखी होते है या ये लगालो के दूसरों के दुखों का कारण भी होती है तो इसका इलाज बेहत जागा जरूरी है मद हो औरत हो बिटा उसको भीच में से अपना नाक चिदवाना चाहे चाहे चाहनमे दिन के लिए गले के अंदर पीले रंका धागा धारन करना और उसके अंदर तामबे का छीड़ वाला पैसा धारन करना हमेशा के लिए बहुत जरूरी है और तर्तालिस दिन लगाता खाली मटका धकन लगाके उसको जल परवा करना और उसके बार में तर्तालिस हफते यानि कि 43 बुद्वार खाली मटके को डखकन लगा के जल परवा करना बहुत जरूरी है और हर मंगलवार को 400 ग्राम चावल दूद के साथ दोके उनको जल परवा करने साथ जब तक ये उपाई नहीं होंगे ये बुरा नसीब नहीं जाएका दूर और चाहे कितने भी जगा से क्यों पूछते फिरो कितने भी मंद्रों पे जाकर के प्रमात्मा के सामने खड़े होके क्यों क्यों पूछ के हाथ जो कहीं से जवाब नहीं आने वाला बेटा क्योंकि प्रमात्मा जो लिख देता है ना उसका ज्वाब देने स्वयम धर्ती पर नहीं आता है तो इसलिए यह उपाय को बचा लेंगे लेकिन यह क्यों ढूलने पर कहीं से कोई इलाज नहीं मिलने वाला तो इन उपाया को करो दाता जुरूर सुख रहेगा गुरुदेवाज बात हो रही है उन लोगों की जो की काबल होने के भी बावजूत कभी सफलता प्राप्त नहीं करते हैं तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बड़ी महनती होते हैं बड़ी पढ़ाई भी करते हैं अच्छे कॉलिज से भी शिक्षा प्राप्त कर लेते हैं, नौकरी लगने वाली होती है सब अच्छा चल रहा होता है पर एकदम से डिप्रेशन उने हो जाता है तो उसका कुनली से क्या संबन देता है एक योग आता है लाल किताब के अंदर जो शनी चंदर का योग है प्राकरमस्तान का इसके अंदर एक कहावत लिखी गई है कि घर के अंदर संदूक्ची तो होगी लेकिन धन से खाली होगी इसमें यह भी चीज पाई जाती है कि ऐसे इंसान के पुर्खों के समय का कोई गल्ला यह संदूक चला आता है जिसके अंदर की वो पहले पैसे और अच्छी चीज़े रखा करते थे और अब उसके अंदर कबार वगरा रखे पता नहीं कहां पे ठैका हुआ है जिसको कभी कबारी देखने को मिलता है यह शरी और चंदर का मेल हो और बुद्ध खराब ववस्ता के अंदर बैठाओ ऐसे में इंसान लिखाई पढ़ाई करता है या कुछ भी सीखता है काबिल बनता है काबिल बनके जब उसके काम करने का टाइम आता है तो वो डिप्रेशन में आ जाता है जिसके चलते हुए कईयों की पढ़ाई पहले पूरी हो जाती और कईयों की नहीं भी हो पाती उसी बीच में ये डिप्रेशन के अहलात खड़े हो जाते क्योंकि बुद्ध खराब है और ऐसी वस्ता के अंदर बेटा तरह तरह के इलाज करने के बावजूर भी और बच्चा लगता बिल्कुल नार्मल है कि जब वो बात करेगा तो बिल्कुल नार्मल लेकिन क्यों वो अग्रेसिव हो गया क्यों उसको बाहर किसी के साथ भी गुलने मिलने में दिक्कत आने लगी क्यों वो दूसरों को फेस नहीं कर पाता और क्यों उनसे डर लगता है उसको पता भी चलता और ऐसा बच्चा फिर घर से निकलता और घर से निकल के जाना भी हो तो उसे किसी ने किसी अपने का सहारा चायए होता है ये इस तरह के खराबी है चाहलात देता है एक और बात ऐसे बच्चे की मां को भी जिन्गी में तक्रीफे बहुत भूगने को मिलती है या उनके साथ कुछ बुरा होता है और घर के अंदर जैसे ही सीला नाती है वैसे ही मामने खराब हो जाते है और खास तोर पर घर के दक्षिन की तरफ की जो डिवार होती है या जगा होती है वहाँ पर अगर सीलन के हालाट बढ़ जाए तो ये चंदर शनी वाक्ते में बुरा फल देही देती है समझे ऐसी वस्ता पे हमें बुद को शनी के दुश्वन ग्रै के साथ मिला करके उसकी सही जगा पर पुचाए जाए तो बेटा ये सुख दे जाता है तो उसके लिए क्या करना होता है करतालीस दिन लगातार लाल फिट्री लेकर के घास वाली जमीन के अंदर अगर दबा दी जाए तो बेटा बुझ अपने काबू में आ जाता है पर वो अच्छा फाल दे ले लगता है और इसके बाद दूसरा उपाई भी करना बहुत सबुती है जो क्या? कि अगर बुझगों के समय से चला आरा किसी भी करा का संदूक या संदूक्ची या गल्ला वगरा हो घर पे रखाओ तो उसके अंदर अगर बिकार और कबार की चीज़े है तो उनको निकालो उसको बिलकुल साफ सुत्रा करके पेंट रंगरोगन करके उसको वापस सिस्तेमाल करना शुरू करो और उसके अंदर पैसा, खाने पीने के चीज़े या रोज मरा के खच की चीज़े बिटा ये उसके अंदर रखने शुरू करो वो भी एक तरह का अब शागुन को ठालेगा और ये अच्छा करेगा ऐसे बच्चे के कबरे में खास और पर चांदी की ठाली में गंड़ा जल भरके उसके कपरवाली अलमारी के अंदर रखो और हर चंद्र गहन के ओपर थोड़े से नारियल और थोड़े से साविर बदाम लेकर के इस बच्चे के सर से साथवार उतार के उनको जल परवा करते रहूँ तो ऐसे बच्चे जो परली करके डिप्रेशन में हैं बगाई यह उपाई करके दिखो जरूर इससे गिजार मिलेगी और जिनगी में कामजादी मिलेगी गुरुदेव कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बड़ी ही काविल होते हैं और वो गलत संदिपी में पढ़ जाते हैं जिसे मेशे की भी आदत में हो जाती हैं ऐसा क्यों होता है जमिन के लिए यह चंद्र और बुद्ध का मिल बहुत ही बुरा माना जाता है हम लोग जो नॉर्मल हैं जिनका चंद्र बुद्ध का मिल नहीं है इन लोगों की एक खासित होती है कि यह कुछ तो बोल रहे होते हैं और कुछ और ही सोच रहे होते हैं यानि कि बोलना कुछ सोचना कुछ और यह आपस में एक बात जो भूँ से निकल रही है और दूसरी जो मन में चल रही है इनका तालुकाद मिलाने में बहुत काम्याब होते हैं सब लोग लगपादे हैं लेकिन चंद्र बुद्ध की एक प्राब्लम होती है कि इनका दिल और दिमाग एक ही होता है यह जो बोल रहे होते हैं बस वही सोच रहे होते हैं और जो सोच रहे होते है वही बोलते हैं इसलिए इस योग को बुरा माना जाता है और यही वो लोग होते हैं अगर इनको नशे की लख लगे तो यह नशे की तरफ बढ़ते चले जाते हैं क्योंकि यह एक चीज के उपर कंसर्टेट करता है और यही लोग ऐसे होते हैं कि अगर कोई नेगटिव इनके दिमाग के अंदर आ गया तो यह उस बात को पकड़के बस उसी को लगाता नंबे समय तक लेकर के जीते रहते हैं यह बहुत ही गंजाई होगा इसलिए इस योग को हटाना बलकि लाल किताब के अंदर तो यहां तक भी बुद्ध और चंदर के मेल को बताया गया है कह उसके काम खराब खुच चुके हो और इलाज कराने के बाद समझाने के बावजूर भी वो काबू में ना रहा हो तो सबसे उत्तम है देसी घी का सूजी का हलवा बनवा करके एक ही दिन की अंदर सो कम्यों को बटवाता हो और उसके बाद हर बुद्ध वार को यह हर सोमबार को देशी घी का हलवा बना करके यह मंदर चला करके यह बच्चियों को बाड़ते चले जाएं इनको करके देखिए यह चंब बुद्ध का मेल कुछ ना कुछ अच्छे पन तो आपको जरूर देगा और यह नशे से चुटकारा जरूर देगा तो चले इससे पहले आगे बड़े हमारे साथ जुड़ गए है एक फेस्बुक कॉलर शगुन धुड़ी हुई है भिवानी राजस्थान से जी शगुन शगुन की जन के दिथी है 22 अगस 1998 जन का समय है तीन बच के 40 मिनट पीम जन का स्थान है भिवानी राजस्थान सवाल है सरकारी नौकरी कपने बड़े तवारी कुली के अंदर जो योग मुझे नजर आ रहे हैं ये सरकारी नौकरी के लिए थोड़े कमसोर है ऐसा दिए कि नहीं है बिलकुल है लेकिन काफी कमसोर है उसका कारण क्या है एक तुम मंग लिखो जो डेली इंकम के अंदर बैठा हुआ ये जो मंगल है जो शादी शुना जिनगी के लिए हलका सट ले और डेली इंकम को अस्थिर करता है एक तो इसे जगाना पड़ेगा और दूसरा सरकारी नौकरी का कारक जो सूरह है उसके साथ बैठे हुए राहु ये खराबी दे रहे है जो कि तुमारे बंते बंते कामों को बेगारेंगे और पूरा काम यादनी होने देंगे और खास तो पर अगर तुमें डेस्ट एलर्फजी रहती है या किसी की तरह का जुकार्व म्शाइनस रहता है तब भी ये खराबी के लाद देंगे और अगर ये टांगों की जो जांगो आला हिसा है इसके अंदर अगर ये दर्द बना कि ये योग खराब है तो सबसे पहले तुम्हें साथ एट की दिवार हरो सुबा बनानी है और शाम को गिरानी है ये तर्ताली दिन लगातार करना है तुमने बटा मीचे साथ आफ एटे रखके उपर एट रखके सुबा बना दो और शाम को गिराना एक है दूसरा दूसरा के अंदर तरताली सीर लगातार 8 खोटे सिके लेकर और उनको जाल परभां करते हो और अपने वजल्दके वराबर जवार लेकर वसको बंदर के हैं और अपनी माख को कहो 37 दिन लगातार में ये लगातार एक साल तक करना है हर जए एक बूठी चावनन लेकर उनको दूद के साथ दो करके कवों को खिलाती है इतने सो पाइब कर बटा सरकारी मौकरी के योग भी त्यार हो जाएंगे अच्छी अलाग पर पुछली इससे पहले आगे बड़े हमारे साथ जुड़ गए है एक सेस्बूक कॉलर वरानसी से ब्रिजेश तिवारी जुड़ गए है जी ब्रिजेश तिवारी जी अपने बेटे के बारे में पूछना चारे हैं ब्रिजेश तिवारी जी और बेट बहुत हैं उनके बेटे क सवाल जेनलिक पूछ रहे हैं बच्चे का वहीशे कैसा रहे है जननकुली किसी की भी हो उसके अंदर कुछ इक हालात तो बिलकुल फिक्स होते हैं और बाकि सारे दुराहे होते हैं और यही दुराहों के बारे में अगर पहले से माबाप ख्याल कर ले तो बच्चा कभी भी गलत रास्ते पर निकल के अपने जीवन को उस्तिता की और नहीं लेके जा सकता और सही रास्ते के बारे में पहले से चैन करने बेहर ज़रूरी है जैसे अभी मंगल केतु का मेल इसके भागे सान में मेनत के लिए बना बहुत अच्छा है लेकिन इस बच्चे के आने के बाद इसके पिता कया अपने भाईयों के साथ में बहुत अच्छे हलात रहे हो उसके लिए कमजोरी होगे इसलिए इस योका सबसे पहले इलाज करके चलना है और वो क्या करना है एक चांदी के बरतन के अंदर शेहर बरके घर की नीम में दबाना और घर में कुत्ता पालना ये बहुत जरूरी है दोसी तरफ आज़ा सूरे बुद का मेल बेहर बेहतरी बैठा हुआ कहता बच्चा लिखाई पढ़ाई भी करेगा बच्चे की लिखाई पढ़ाई के साथ में अच्छे अहलात बनेंगो और आगे चलके ये इस तरह के अहलात में वज़ेगा कि अपने ही काम के अंदर को न आज़ाई परफेर रहना कि आतो इसे प्रफेस्टन बनाना है या फिर इसको किसी मौकणी के लिए तैयर करना है। तीसी बात, शनी अस्टम भाव का भी, ये भी कहता है कि किसी ना किसी तरह की खोजड़ बीन की आदत नहचा है। चारण बीन की आदत रहेगी एक तरह के रिशर्च मोन में ही रहेगा है। और कोई नहीं चीज बना करके जीवन के अंदर प्रेकी पाएगा। तो शनी भी कोई शुक्र अगर जब खराब्दी पर आजाता है तो यह अपनी ही तरह की सोज़ देता बाकि कोई भी ग्राय कितने भी अच्छे अहलाब दे रहे हूं उनको नहीं चलने देता तो इसलिए खास जान यह रखना है कि इस बच्चे के पढ़ने लिखने में अगर कोई शुर्वात में ही दिक्कत आए या किसी भी तरह से दूसरों से अलग इसकी बुद्धी लगे तो उपाई क्या करना है उपाई करना है 27 दिन लगाता छे पत्थर सफेद ले करके उनके उपर सफेद चंदन लगा के जल परवा करना है तब यह अच्छे पर आए और अगर ऐसी कोई प्राब्लम नहीं है तो किसी उपाई की जोटनी है इसको ऐसे के ऐसे ही रहाए फिर उसके बार करना है हर साल इसके जनम दिन के बाद कर तालीज दिन लगाता थोड़ासा दूद लेकर शरी मंदर के अंदर देते रहो बस इत्रही है अगर इसका सही यूज किया और इस बच्छे को प्रफेशनल लाइफ की तरफ या नौकरी के लिए तुम्हें त्यार किया तो तुम्हारा यही बच्छा तुम्हारा बहुत अच्छा नाम करने वाला होगा लेकिन उसके लिए अभी से कुता तुम्हें घर पे पालना शराब के लिए तैसी लगते हैं कि सब कुछ बरबाद हो जाता है इसके क्या योग होते हैं गुरु देख जब भी एक लाल किताब के अंदर योग आता है कि शनी बुद्ध के दाएरे में होगा जो मेंगे जिस तरह का बुद्ध होगा शनी उसी तरह काफल देगा यह जो बनता एक इसके अंदरे इनसान शनी की चीजों की तरफ जाला जुकाब होता है यानि कि शराब की तरफ मास की तरफ लेकिन जो शनी होता है यह चोर भी होता है यह आजसी भी होता है यह जोटा भी होता है यह बिमारी वाला भी होता है शनी के कारण यह सारी चीज़े बनती तो जब इस तरह की योग हो यारे की बुद्ध के दहरे में शनी हो और शनी वही करेगा जो बुद्ध करेगा और ऐसे जो इन्सान को एक बार बुरी सोसाइटी की लट लग गई यानि कि शराब मास्क के अंदर या याशी के अंदर किसी तरह की उतर ने लगा तो उसका अपने उपर से कंच्रोल खो जाता है इनका शनी खराब हो चुका होने के कारण ये लोग चापलूसी के मोड में आ जाते हैं यानि कि जब इनको अपनी जलूवत पूरी करनी है तो इनसे अच्छा कोई नहीं होगा और जब इनकी जूर्त पूरी होगी है ये मैशे में हुए तब इनसे बड़ा नवाब कोई नहीं होता फिर ये किसी को कुछ नहीं समझते एक और चीज़ शराब का काम है लोगों को उनकी याद रखने वाली चीज़ों को भुला देना इसलिए जो लोग नॉर्मल जिल्गी के अंदर भी डेली जादा शराब पीते हैं और इस तरह का ख़राब योग नहीं दिये तब भी अगर वो शराब जादा पीते हैं को आप देखिए कि वह अभी शाम को यह सोचते हुए सोते हैं कि सुबह उठके यह चीज़ याद रखेंगे यह चीज़ याद रखेंगे लेकिन इनके मन का आलस हितना होता है कि उसे लिखते नहीं और अपने पर कॉन्फिडेंस होता है कि याद रख लेंगे लेकि सुबा उखते ही सबसे पहले वो काम को भूल जाते है इसकी वजासे भी कामों के नुकसान होते है और जो इस तरह की शराब के लटके होते हैं जो दिन में भी पी लेते हैं याद हैं इनकी concentration सरफ वही पिड़ाती है तो इसलिए इस योका इलाज करना बेहद ज़रू है पर इस योका इलाज तभी कारगर होगा अगर ऐसे इनसान के चंदर और मंगल को भी मजबूत कर दिया जाए और चंदर और मंगल को अगर मजबूत करना है तो सबसे पहले अगर ये उपाई करना है तो ऐसे इनसान को रोव सुबा थोड़े से दूद के अंदर शहर मिलाकर के पिलाना बेहद ज़रूरी है इससे चंदर मंगल उसके अंदर जाएंगे उसको सात्विक सोच के लिए ये विजित करेंगे क्योंकि शनी को अच्छे करने के लिए हमें चंदर और मंगल दोनों की साहिता चाहिए होते है ये ना हो तो शनी अच्छा होना मुश्किल होता फिर उसके बार इसके उपाई शुरू करो और वो उपाई क्या है कि 45 दिन लगातार ये आम के पेड़ के ओपर आम लगने से पहले बूर आता है बटा वो बूर लेकर के और दूर के साथ वो शिवलिंग के ओपर चड़ाया चाहिए समझे अगर ये उपाई भी क्योंगी ये मौसम पर अधारित है अगर ये नहीं हो सकता दूर सा उपाई करे और वो क्या 43 दिन लगाता चार मुठी साबुड बदाम लेकर के वो दान दूँए उसके बार में जो ग्रै जनम कुली के दसवे घर में मानलो अगर चंदर्मा बैठा है या सूरे बैठा है जो की शनी के दुश्मन गया है अगर इनमें से जो भी बैठा हुआ है अगर चंदर्मा बैठा है तो वही अनार की कटोरी वाला उपाई यानि कि स्टील की कटोरी के अंदर 84 टुकडे अनार के छिलके के डाल कर उनको दूद से बढ़के रात को सिराने रखके रखके सोंगों सुमा मंदर में दे और अगर वहां पर सूरे बैठा हुआ है तो फिर 43 दिन लगातार तामदे का पैसा जल पलबा करें और ऐसे इंसान के सर को हमेशा ढखके रखना बहुत ज़रूरी है जिसमें नीला या काला रख बिलकुल ना हो इन उपायों के होते ही इस इंसान के मन के अंदर स्मक्या परमात्मा डालेगा सरबुद्धी डालेगा और इसके बार वह दीरे दीरे करके वाके में शराब छोड़ने में सक्षन हो जाएगा लेकिन जब तक यह उपाय नहीं होते हैं आपने देखा होगा कि ऐसे लोग 15-15-20-20 दिर महिना महिना भी शराब छोड़के देख रहते हैं लेकिन बार में फिर उसी लख में डूप जाते हैं लेकिन जब वो शराब छोड़ते हैं तब अगर यह उपाय साथ में करवा दिये जाए तो उसके बार परमात्मा जरूर अच्छा रखेगा और उसके बार हर शनीवार को शनी के दान जरूर करते रहें गाता खुश लेए तो शनीश से पहले आगे बड़े हमारे साथ जूड़ गहें एक सेस्बूक कॉलर जी प्रतीक तो प्रतीक की जन तिती है 11 जून 1989 जनका समय है शाम के साथ बजे और जनकास्थान जैपो राजिस्थान नौकरी में तरक्री कैसे मिलेगी लिए कुली के अंदर जो योग चल रहा है अच्छा चल रहा है और ये नौकरी के अंदर वाकर में तमारे पास से मेहनत करके तुम्हें काफी अच्छा अगय बढ़ा सकता है और ये योग अभी शुरू ही हुआ है अगर छे साल तक ये काफी इच्से फल दे सकता है अगर तुमने अपना सभाब नहीं दिखरियर अपने घर के बजर्गो के साथ अगर तुमने इगो नहीं प्यदा क्रशने प्धरियर ओडर और घर में क्लेश के अगर पनी जाए तो ये तुम्हें बहुत अच्छे तरक्य ह और उपाई बेहल ममूली के साथ ही तुम्हें ये सब कुछ मिल जाएगा एक बात और नमबर दो अगर इस वक्त में तुम अपना मकान बनाते हो या घर के अंदर रेपेरिंग करवाते हो तो उसके बार में पत्नी घर के बज़ुरग इनके लिए बहुत बड़ी समस्य पहला ह इसलिए अगर हो सके तो अभी कम से कम ढ़ाई साथ तक कोई मकान बनाने की कलती मत कर तीक है तीसरे एक और योग है चंदर केपु का मेल तुमारे नौए घर में ये जो योग है ये पूरे घर को एक तरह का अभाव में रखता है इनसान के पास सब कुछ होता है लेकिन सब क सुखों के लिए ये परनी के योग मनाता है इसका इलाज़ भी में तुम्हें साथ में जरूरत होगा पर सबसे पहले तुमारी नौकरी का इला है वो क्या है एक मिट्टी के लोटे के अंदर हां मिट्टी के लोटे के अंदर दूद भरके उसको जाके बटा शेती की जबीन लेकिन अब 43 दिन लगाता है चार पीले निम्बू बिना दाके मंदिर में दोगे तो तुम्हारा पूरे परिवार के अंदर खुश्यों के महौल आएगे। और उसके बात में अगर तुम सोने में मोती लगवा करके धारंग कर लोगे तो यह सोने पर स्वागा हो जाएगा और तुम्हें काफी अच्छे सुख मिलेंगे। यह जो मैंने तवा चुम्तांग यह वाला उपाई दिया है यह अगर तुम हर साल करोगे तो तुम्हारे लिए बहुत ही उत्ताम्हला आप रहे हैं खुश्यों को चली से पहले आगे बड़े हमारे साथ जुड़गे हैं एक फेस्बुक कॉलर हमारे साथ अमर है जो कि नई दिल्ली सरकारी नौकरी कब लगेगी कुल्डी के अंदर बहुत अच्छा योग है कि जो सरकारी नौकरी में लिए वाके में है लेकिन वेटा एक ही योग है जो बहुत खराब कर रहा है सूरे और वह है तीसरे घर में बैखे हुए केतु देव सूरे को पर जो द्रश्ची डाल रहा है वेटा इसकी वज़े से वाके में कामकाज के मामने में नौकरी लगने मामने में अर्चने आ सकते हैं अगर तुब इसको ठीक करके चलो तो काफी कुछ अच्छा होगा एक बात है ये दूसरी बात ये जो अभी तुमारी उम्रे चल रही बैटा है इसके अंदर भूल के भी दूद और पानी का डाल नहीं करना समझे किसी भी तरह का प्याव नहीं बार साज़नी कुरूप से लगवाना और नहीं कोई चबीर वगरा बात है हाँ शम्शान घाट में या किसी हॉस्पिटल में प्याव लगवाना हो तो बेशक आख बंद करके लगवाना वो बलकि नौकरी लगने में तुमारी और अच्छी मदद करें ठीक है दूसरी बात यहाँ पर कुटा अगर तुमारे घर में ह और हर तीन मीने में तीन किलो कच्छे कोले जल पर बात है और एक सूने का सूरय दो चास ग्राम का बनमा के लाल धागे में प्रोके यह अपनी कंठी के उपर यह दारन कर लो और शम्शान घाट में प्याव लोगा इतना सौपाई करते ही तुमारे लिए हर तरह से उत्तव सब्सक्राइब बनेंगे और तुमारे सरकारी नौकरी के योग बिल्कुल तियार होते हैं खुश्यादा तुशली से पहले आगे बड़े हमारे साथ पेस्बुक वालो जुड़ी हुई है क्विंकल हर्याना से जुड़ी हुए हमारे साथ जीप विंकल जन के दिति है 9 जुलाई 1997 जन का समय है रात को 9 बज के 25 मिन और जन का स्थान हर्याना विश्य कैसे रहेगा अगर तुशली नौकरी के लिए त्यारी करती है तो उसके अंदर कुली तुमें बहुत अच्छा स्पोर्ट करेंगी उसका कारण ये है कि एक तरफ सूरे पाच्वे घर के अंदर बैठे हुए और शनी बहुत ही अच्छे हालात के अंदर बैठे हुए बिड़ा धन भाव के अंदर ये इससे अच्छा योग और नहीं होता धनी बनने के लिए और सरकारी काम करने के लिए और अगर किसी भी तरह के इंजिनिरिंग के शेतर में या किसी भी तरह के टेक्निकल काम के अंदर तुम उतरती हो या फिर फाइनेंस के अंदर उतरती है तो ये सारे शेतर तुमारे लिए बहुत बढ़ी है लेकिन मंगल तुमारी कुली के अंदर ख़राब है अश्टम भाव का ये मंगल और केतु लेवन के अंदर ये हर काम को करने की डेडिगेशन देता है कि इनसान जो सुपले ठानने करके बास आता है लेकिन इसके साथ में एक मुसीबत भी देता है कि इनसान को अंदर ये अंदर जाला गुसे वाला बनाना उसके गुसे के कारण घर के अंदर के हालाथ खराब करना और अपनी जिल्गी के अंदर जब मंगल का रहा है ये तुम कर लो और अगर तुम पूरी डेडिकेशन के साथ करके अपने किसी भी स्टिन के अंदर इनने से चुनकर उसके अंदर उतरती है तो तुम्हें जिल्गी के अंदर बेंताहा अच्छी कामजाबी मिलेगी उपाए है तीन धातों का छला सोना तांबा चांदी मिलवा करके अपने रिंग फिंगर गें लेग धारन करो हर मंगलवार को आठ खुड की रोटी तंदूर में लगवा के कुट्टों और कवों को डालो ये कम से कम 43 हबते तुमें कमा है चांदी अपने तंद के उपर जावा से जावा धारन करके रखो और हर मही में पहले शनिवार को काला सफिर कंबल तुमने दान देना ही देना है चाहे कुछ भी हो ठीक है और हर रोज के इसरा का तिलक अपनी नाभी जुबान और माथे पर लगा के चलो और खास बात कभी जिल्गी में भूल के भी सरसों का तेल अपने सर पर कभी नहीं लगाना इसके विपीर दू देही या देशी गी का तिलक अगर तुम लगाती है तो बेटा तुमारी जिल्गी बहुत अच्छी जाए तो इन्हें पाया को करो ताकि जीवन अच्छा रहे गुरुदेव हमारे पास समय की थोड़ी कमे है पर जाने से पहले आज का खास गुरु मंत्र हमारे दर्शुकों को देते जाए बेश्चर बटा गुरु मंत्र आज बात बच्चों के एबों की हुई है और खाम खाएंके अच्छे हालात होते हुए भी खाम खाएंके बुरे हालात जिन्दगी के अंदर जो कूट जाते हैं और जिन्दगी को तबाय कर देते हैं इसके इन सब में आपने देखा होगा कि इसके अंदर कारक शनी ही होते है और शनी जब बिगर जाते हैं और वो महाल के वश्वे आकर के बिगरते हैं हमेशा आसपास का महाल जब खराबी के उपर होता है यही रीजन है कि पहले बच्चे को माँ बाप स्वैम मंदिर में लेकर के जाया करते थे तो वहां जाके पूजा में, आरती में, मंदिर की सफाई में, मंदिर के कारियों के अंदर कुछ ना कुछ बच्चे को लगा के रखते थे और जिस इनसान को भी अपने आसपास गुरू, पंडीजी या पूजा आरती नजर आती है, वो बुरे पन की तरफ में ज़्यादा जुकता ही दे आज की देट में, बच्चों का लगा थार बिगणना, और इतनी ज़ाना मात्रा में बिगणना और इस ख़क की चीजे पहले कर्पना भी भी नहीं की जाए सकती, किसी परेवार की अंदर, उस हद तक mostly बच्चे आप बिगण अगर आप सोचते हैं कि आप मंदिर तो जाते हैं लेकिन कैसे जाते हैं आप जाते हैं सुबर के वक्त में गए जैसे परनाम किया आपने एक दूब जलाई पर मात्मा पे एहसान करके जैसे बाग गया यह मंदिर जाना नहीं हो तब जाना वाकर में बले वो हफ्ते में एक बा परती के समय की जो सफाई है जो फल्फूल लखने हैं जो परमात्मा को अर्फन करने हैं उन सब भी आपका कुछ न कुछ स्योग होना चालिए और उसके बीद में आपका बच्चा आपके साथ होना चालिए जो भी इनिसान इस करम को करता हुआ चले का और अपने बच्चे को लगातार ये आदर डाल के चलेगा उस बच्चे का शनीक कभी खराब नहीं हो सकता सबढ़ेगे उसके बावज़ूल भी अगर कहीं थोड़ी दिर के लिए खराब हो भी गया तो छोटी सी एवाई से ही बच्चे की वापसी होगा लेकिन जो बच्चों में मंदिर का रास्त चुका और खराब हलात हो ही चुके तो एक उपाए उसी बच्चे से करवाई है जैसे मज़ी लग्चे करवाई है और वह क्या करना है सुबह सवेरे तारों की च्छाओं में सुबह साधे तीन चार बचे तर्तालीश दिन लगातार की करके पेड़ के उपर जल चड़आने ह और ये शनी का ही सबसे उत्तव उपाय है की करके पेड़ के उपर जल चड़ाने से शनी अपने बुरे रूप को त्याग देंगे और बच्चे को सब्दूदी देंगे अगर बच्चे के नर गुस्ता है अकड़पन है नहीं सुनता और खाब खाइके बुरे यस्वों की तरफ या बुरे हलात की तरफ भागता जा रहा है इन सबसे बहुत जल्दी छुटकारा आप सबकों मिल सकता है खुश चुरु देव हमेशा की तरह हमारे दर्शुकों का मा बच्चन करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्त है बातारानी सबकों सुखी रखें खुश ने बख्षें तो शली आज के लिए बस इतना ही लेकिन कल हमें बैसर से हाजर हो जाएंगे आपके लिए एक नया विशाय लेकर तब तक के लिए अपना खयाल और देखते र नमस्कार